नमस्कार दोस्तों विद्ध्यावजन इस्टिट में आपका स्वागत हैं मेरा नाम है हिमांशु और इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 5.2 कोश्चन नमबर 12 तो चले जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं अब देखिए कोश्चन नमबर 12 है 2 APs have the same common difference the difference between their 100th term is 100 what is the difference between their 1000th term अब यहाँ पर देखिए 2 APs हैं जिनका common difference जो है वो same है 2 APs having same common difference और उनके 100th term के बीच का जो difference है वो 100 है तो उनके 1000 terms के बीच में क्या difference होगा यह हमें पता लगाना है बहुत ही simple है चलिए जल्दी से इसको solve कर लेते हैं अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर 2 AP हैं दो AP है यहाँ पर तो पहली AP को हम माल लेते हैं A1, A2, A3 and so on और common difference जो है वो हम D माल लेते हैं और दूसरी AP कोम B1, B2, B3 and so on माल लेते हैं और common difference वही हो जाएगा D क्योंकि दोनों का जो है वो same common difference है तो अब यहाँ पर देखिए जैसा कि question में दिया गया है that A100 minus B100 is 100 यह देखिए question में यहाँ पर दिया गया है कि दोनों के 100 sum का जो 20 का difference है that is 100 अब यहाँ पर देखिए A100 क्या होगा A1 plus 100 minus 1 into D और B100 क्या होगा B100 होगा B1 plus 100 minus 1 into D and that is equal to 100 अब इसको simplify करेंगे यहाँ पर देखिए यह आएगा A1 plus 99 D यह हो जाएगा 99 और यहाँ पर bracket के अंदर यह हो जाएगा minus B1 minus 99 D यह भी देखिए 100 minus 1 is equal to 99 and that is equal to 100 अब यहाँ पर देखिए plus 99 D minus 99 D यह आपस में कर जाएगा बचेगा केवल A1 और B1 तो यहाँ पर यह हो जाएगा A1 minus B1 is equal to 100 और इसको हम equation 1 माल लेते हैं अब हमें यहाँ पर पता लगाना है कि इनके 1000 terms के बीच में क्या difference होगा तो 1000 terms के बीच में difference कैसे पता लगाएगे वो हो जाएगा A1,000 minus B1,000 अब यह हमको पता लगाना है चलिए अब इसको further solve कर लेते हैं अब यहाँ पर देखिए A1,000 क्या हो जाएगा A1,000 हो जाएगा A1 plus 1000 minus 1 into D और B1,000 हो जाएगा B1 plus 1000 minus 1 into D इसको भी आप simplify कर लीजिए यह हो जाएगा A1 plus 999 D यहाँ पर हो जाएगा minus B1 minus 999 D अब यहाँ पर देखिए plus triple 9 D minus triple 9 D यह अपस में कर जाएगा बचेगा सिर्फ A1 minus B1 और जैसा कि हम जानते हैं equation 1 में A1 minus B1 क्या हो जाएगा from equation 1 A1 minus B1 is equal to 100 hence the difference between their 1000th term is also 100 and that is our answer